Hello friends, welcome to GK study. तो आज जो है हम zero to hero series का तेईसवां पार्ट डिस्कस करने वाले हैं और हम शुरुआत कर रहे हैं यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट वाइज Geography की, यानी कि आज की इस वीडियो में हम जो है वो Bilaspur District की Geography को डिस्कस करेंगे, ठीक है, Geography को। और उसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो आएगी उसमें हम जो है वो Bilaspur District की हिस्ट्री को कवर करेंगे और इस तरीके से हमारी जो है वो एक वीडियो कंप्लीट हो जाएगी, यानी कि एक डिस्ट्रिक्ट कंप्लीट हो जाएगी। एक डिस्ट्रिक्ट कंप्लीट करने का मतलब ये समझ लीजिए आप, अगर आप GK STUDY के साथ जुड़े हुए हो, कि अगर आज हम Geography पढ़ेंगे तो आपको Geography से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन जो है वो स्किप नहीं होगा। एक आधा कई बार हो भी जाता है तो उसको भी हम, ऐसा नहीं है कि आज से वीडियो बंद हो रही है, आगे आने वाली इस वीडियोज़ में जो है वो कवर कर देंगे। बट कोशिश आज ये रहेगी कि आप जो है वो Geography को कभी भी जो है वो बिलासपुर की भूल ना पाएँ, ये हमारी आज की कोशिश रहेगी। और बाकी प्रीवियस की वीडियो आपने देखी ली होगी कि किस तरीके का कंटेंट जो है वो आपको प्रोवाइड करवाया जा रहा है। अच्छा, himachal pradesh public service commission के पेपर वन के बारे में आप सभी को पता ही है, ठीक है। उसके मॉक टेस्ट हमने लॉन्च किए हैं विद नेगेटिव मार्किंग। अब अच्छा, बहुत सारे स्टूडेंट ये बोल रहे थे कि एक साथ जो है वो सारे मॉक टेस्ट दे दीजिए, बट ऐसा हम जो है वो नहीं कर सकते। अगर आपने हिंदी वाला सेक्शन देखा होगा, हमने कल हिंदी वाला चैप्टर डाला था, जो मॉक टेस्ट डाला था, उसमें अगर एक क्वेश्चन है तो अगर आप उसकी डिटेल चेक करोगे तो आपको कंप्लीट डिटेल प्रोवाइड करवाई जाती है। अब उसे बनाने में टाइम लगता है। अगर सिर्फ क्वेश्चन और आंसर ही आपको प्रोवाइड करने हो तो मैं एक दिन में आपको सारे के सारे मॉक टेस्ट दे दूँ। बट अगर आपने हिंदी वाला सेक्शन जिन्होंने दिया होगा उनको पता होगा, जिन्होंने नहीं दिया है उनको भी मैं Telegram पर शेयर कर दूंगा, ठीक है। Telegram पर ज्वाइन कर लेना, ऑफिशियल GK STUDY description में लिंक है, वहां पर इस वीडियो के एक दो घंटे बाद मैं शेयर कर दूंगा। तो वहां पर देखिएगा कि जो हिंदी का क्वेश्चन होता है उसके साथ कितनी डिटेल आपको बताई जाती है। अगर कहीं पर संज्ञा के बारे में पूछा गया तो आपने आंसर तो टिक कर दिया, बट उस संज्ञा क्या है, उससे रिलेटेड क्या क्या पॉइंट है, वो सारे कुछ फिर वहां पर सॉल्यूशन में बताए जाते हैं। तो इस चीज़ को प्रोवाइड करना थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग होता है, ताकि आपको जो है वो आपके पैसे वेस्ट ना जाए। चाहे आपने दो सौ रुपये ही दिए हैं, ठीक है, तो वो वेस्ट ना जाए, इसलिए ये चीज़ें की जाती है, ठीक है। बाकी अगर सिर्फ क्वेश्चन आंसर चाहिए होते हैं तो वो तो फिर यार ऐसा है कि एक दिन में कितने भी मॉक टेस्ट दे दो, डायरेक्टली आपको जो है वो प्रोवाइड ही करने होते हैं। बट ऐसा हम यहाँ पर नहीं करते हैं, तो यहाँ पर इसलिए आपको जो है वो थोड़ा टाइम लगता है। तो यहाँ पर हिमाचल जीके के दस मॉक टेस्ट मिल रहे हैं आपको, current affairs के भी, इंडियन जीके के भी, हिंदी के भी और इंग्लिश के भी, ठीक है। ये सारे आपको मिल रहे हैं और ये मिनिमम है, इसके अलावा भी आपको मिलेंगे। छः महीने की वैलिडिटी है। और एक चीज़ और बता रहा हूँ मैं, अप्रॉक्स आपके पास एक दो दिन का टाइम बचा है, आप एच पी वन कोड को जो है वो यूज़ कर सकते हो। दो सौ रुपये में आपको ये मॉक टेस्ट जो है वो मिल रहे हैं, ओनली टू हंड्रेड। कल से या परसों से प्राइस जो है वो थ्री हंड्रेड हो जाएगा, ठीक है। तो जो देखिए ज़बरदस्ती किसी के ऊपर नहीं है, जो ज्वाइन करना चाहते हो वो कर सकते हो। नेगेटिव मार्किंग अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हो कि नेगेटिव मार्किंग के साथ आप एग्जाम में कैसा परफॉर्म कर सकते हो, तो आप जाकर जो है वो GK STUDY ऐप पर ज्वाइन कर सकते हो। वहां पर पहला ही आपको को, वो कोर्स मिल जाएगा और उसमें कूपन कोड यूज़ कीजिएगा एच पी वन, ठीक है जी। तो आज हम बात करेंगे Bilaspur District के बारे में।
तो आगे मैं बढ़ूं इससे पहले मैं आपको तीन चीज़ें क्लियर कर देता हूं। देखिए, आप में से हो सकता है कि मैक्सिमम को पता हो, एक होते हैं माउंटेन्स, एक होते हैं हिल्स और एक होती है वैलीज, ठीक है, यानी कि पर्वत, पहाड़ी और घाटी। अब इनमें अंतर क्या होता है? देखिए, पर्वत ये कि जैसे कि आपके जिस तरीके की आपकी चोटियां टाइप होती है उसी प्रकार के आपके जो है वो पर्वत होते हैं जिनको माउंटेन्स बोला जाता है। पहाड़ियों की हाइट जो है वो थोड़ी आपकी कम होती है, ठीक है। पहाड़ियाँ जो होती है यानी कि जिनको हिल्स बोलते हैं, उनकी जो आपकी हिल्स बोलते हैं, पहाड़ी बोलते हैं, धार बोलते हैं, ठीक है। जैसे हम इस चैप्टर में धार पढ़ेंगे, ठीक है, तो धार जो होती है उनकी हाइट जो है वो कम होती है और जो चोंच, ये जो आपकी ये होती है ना, ये आपकी एक चोंच टाइप सी, ये इनकी नहीं निकली होती है, ठीक है। इस तरीके से आप समझ लीजिए। घाटी की बात करें तो जो घाटियां होती है वो आपकी या तो दो धारों के बीच में होती है, दो पहाड़ियों के बीच में होती है, या दो पर्वतों के बीच में होती है। यानी कि आपका ये वाला सेक्शन है मान लीजिए, ठीक है, ये आपकी क्या है, ये आपकी पहाड़ी है और इसके बाद ये आपकी पहाड़ी है, तो इसके बीच वाला जो एरिया है, ठीक है, इसके बीच वाला एरिया ये क्या होगा आपका, ये होगा आपका घाटी, जिसको बोला जाता है आपका वैली। तो ये आपको समझ आ गया होगा कि वैली क्या होती है, ठीक है, आपकी पहाड़ियाँ क्या होती है और आपके पर्वत क्या होते हैं, ठीक है। ये मैंने आपको क्लियर कर दिया क्योंकि आगे इन चीज़ों का जो है वो यूज़ होने वाला है। तो ये चीज़ आपके दिमाग में बैठ गई। अब चलिए शुरुआत करते हैं यहाँ पर Bilaspur District के। देखिए, किसी काम में मत फंसिएगा, सभी काम छोड़कर इसको समझिएगा, तभी आपको जो है वो अच्छे से समझ आएगी। सबसे पहले Bilaspur District हमारी पड़ती कहाँ पर है, यहाँ पर आप देख सकते हो Bilaspur District हमारी यहाँ पर पड़ती है। ये वाला सेक्शन जो है वो Bilaspur District का है, ठीक है। अब अगर मैं इसको इस तरीके से डिवाइड करूं, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा डिवाइड, डिवाइड अगर हम इसको इस तरीके से करते हैं तो ये हमारी जो है वो आपकी क्या बन गई, डायरेक्शंस बन गई, ठीक है। ये पूरब हो गया, ठीक है, ये पश्चिम हो गया, ये आपका उत्तर हो गया और यहाँ पर आपका दक्षिण हो गया। तो यहाँ से आपको क्या पता लग रहा है, यहाँ से आप पता लग रहा है कि अगर हम पूरब की बात करें कि बिलासपुर के पूरब में कौन कौन सी जो है वो डिस्ट्रिक्ट पड़ती है, तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे ये लाइन किसको कट कर रही है, एक तो सोलन को भी कट कर रही है और मंडी को भी कट कर रही है, ठीक है। तो पूरब में क्या क्या हो गया, पूरब में आपके जो है ये भी पूरब में हो गया मंडी, और ये सोलन भी जो है वो आपका पूरब में हो गया, थोड़ा पार्ट इसका पूरब में भी है, ठीक है जी। दक्षिण की बात करें तो दक्षिण में भी आपका जो है वो सोलन पड़ता है, यहाँ पर ये लाइन इसको कट कर रही है। अच्छा, पश्चिम में कोई भी डिस्ट्रिक्ट आपकी नहीं पड़ती तो पश्चिम में पड़ता है आपका पंजाब, ठीक है। रोपड़ याद रखिएगा, रोपड़ कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि पंजाब के रोपड़ की सीमा किस डिस्ट्रिक्ट के साथ लगती है, तो बिलासपुर के साथ। और उत्तर की तरफ आप देखोगे यानी कि ईस्ट वेस्ट नॉर्थ की साइड आप देखोगे तो यहाँ पर हमीरपुर प्लस मंडी, ठीक है, हमीरपुर भी यहाँ पर टच हो रहा है, ये हमीरपुर को काट रही है, ठीक है, और यहाँ पर जो है यहाँ पर मंडी, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हमने देखा, हमने देखा कि इसके जो पूर्व में पड़ते हैं वो मंडी और सोलन पड़ते हैं, उत्तर में आपके हमीरपुर और मंडी पड़ते हैं, पश्चिम में आपके पंजाब पड़ते हैं और दक्षिण में पड़ता है आपका सोलन, ठीक है। अब उत्तर पश्चिम में यहाँ पर एक पड़ता है ऊना, ठीक है, तो ऊना अगर आपसे पूछ लिया जाए तो ये पड़ता है आपका उत्तर पश्चिम में। ये चीज आपको क्लियर हो गई।
ठीक है। तो ये कई बार जो है वो पूछ लिया जाता है, तो इसको मैं यहाँ पर रब कर देता हूँ। दूसरी चीज़ भी आपको यहीं पर समझा देता हूँ। दूसरी चीज़ कि ये जो आपका बिलासपुर है इसकी सीमाएं किस किस के साथ लगती है, तो यहाँ पर सिंपल सा है, अगर आपको मैप पता है तो आपको सब कुछ पता है। देखिए ऊना के साथ लगती है, सेकंड आपकी हमीरपुर के साथ लगती है, थर्ड आपकी मंडी के साथ लगती है और फोर्थ आपकी सोलन के साथ लगती है। ये आपके सामने है, मैं खुद से नहीं बना रहा हूँ, ये आपके सामने है, आप देख सकते हो, किसी और के साथ लगती हो तो आप बता सकते हो। अगर डिस्ट्रिक्ट वाइज पूछा जाए तो पहले नंबर पर किसके साथ लगती है, ऊना के साथ लगती है, या कोई भी नंबर ले लीजिए। सेकंड आपकी हमीरपुर के साथ भी लगती है, थर्ड आपकी क्या है, मंडी के साथ भी लगती है, ठीक है, और उसके अलावा फोर्थ क्या है, आपकी सोलन के साथ भी लगती है, ठीक है। तो यहाँ पर आपकी टोटल जो सीमाएं लगती है और डिस्ट्रिक्ट के साथ, वो लगती है चार डिस्ट्रिक्ट के साथ, किसकी, बिलासपुर की। तो याद रखिएगा बिलासपुर की सीमाएं चार डिस्ट्रिक्ट के साथ लगती है और इधर से फिर पंजाब के साथ ये जो है वो टच करता है, और तो किसी के साथ नहीं लग रही है ना। अगर मैं गलत हूँ तो आप देख लीजिए, आपके सामने है, ठीक है, कि किस किस के साथ जो है वो इसकी सीमा लग रही है। तो सबसे पहले तो आपको ये याद रखना है कि इसकी पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण में कौन कौन से हैं और उसके बाद किस किस जिले के साथ जो है वो इसकी सीमा लगती है, ठीक है। एक बार हम यहाँ पर ही देख लेते हैं, ईस्ट की बात करें यानी कि पूर्व की बात करें तो मंडी और सोलन हो गए, ठीक है। वेस्ट की बात करें यानी कि पश्चिम की बात करें तो पंजाब हो गया, ठीक है, रोपड़ हो गया आपका। उसके बाद नॉर्थ की बात करें यानी कि उत्तर की बात करें तो हमीरपुर और मंडी हो गया, और साउथ की यानी कि दक्षिण की बात करें तो सोलन का नालागढ़, ये भी याद रखिएगा नालागढ़ सोलन का जो है वो आपका बिलासपुर के साथ टच करता है। और यहाँ पर नॉर्थ वेस्ट की बात करें तो ये आपका ऊना डिस्ट्रिक्ट हो गई, ठीक है। तो ये आपकी चार डिस्ट्रिक्ट्स जो है वो लगती है, ठीक है, कौन सी, ऊना, हमीरपुर, ठीक है, मंडी और सोलन। ये आपको सबसे पहले क्लियरिटी रखनी है जब भी आप जो है वो बिलासपुर के बारे में पढ़ रहे हो, ठीक है जी। अब देखिए कुछ बेसिक पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं बिलासपुर के बारे में। सबसे पहले जिले के रूप में गठन, himachal pradesh के जो बिलासपुर जिला था उसके रूप में इसका गठन जो है वो 1 जुलाई उन्नीस सौ चौवन को किया गया था और himachal pradesh का ये जो है वो पांचवा जिला बना था। ये बाकी इसके बारे में ज़्यादा डिटेल जो है हम हिस्ट्री में डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से क्या हुआ था, क्यों ये बाद में उन्नीस सौ चौवन में बना, बट फिलहाल के लिए आपको याद रखना है। क्षेत्रफल एक हज़ार एक सौ सतासठ किलोमीटर स्क्वायर, यानी कि इसका जो एरिया है वो आपका एक हज़ार एक सौ सतासठ वर्ग किलोमीटर है। जिला मुख्यालय यानी कि हेडक्वार्टर इसका जो है वो बिलासपुर ही है। लिंग अनुपात, ठीक है, जो सेक्स रेशो होती है नौ सौ इक्यासी है और जो आपकी चाइल्ड सेक्स रेशो होती है शिशु लिंग अनुपात वो आपका यहाँ पर नौ सौ है, ठीक है। अच्छा, साक्षरता दर कितनी है, 84.59। अब आप सोचोगे कि इनके पढ़ने का मतलब यहां पर क्या बनता है, ये पूछे नहीं जाते हैं, बट ऐसा नहीं है, ठीक है। एक चीज याद रखिएगा कि आपको जो है वो कभी ये पूछा जा सकता है कि साक्षरता दर के मामले में सबसे नंबर वन पे जो है वो कौन सा जिला है, ठीक है। तो ये आप तभी पता लगा पाओगे जब आपको ये पता होगा कि किसकी साक्षरता दर जो है वो कितनी है, ठीक है। इसी अकॉर्डिंग आपका जो है वो लिंग अनुपात पूछा जा सकता है, शिशु लिंग अनुपात पूछा जा सकता है। तो बारह के बारह डिस्ट्रिक्ट का आपको जो है वो पता होना जरूरी है। तो इसका लिंग अनुपात कितना है, 981, ठीक है। और इसके बाद शिशु लिंग अनुपात कितना है, 900। तो याद रखिएगा लिंग अनुपात 900 से प्लस है, ठीक है, 900 और इसमें 80 जमा कर दीजिए, मतलब कि इक्यासी जमा कर दीजिए, इक्यासी, ठीक है, 981। उसके बाद साक्षरता दर ठीक है जी। लिटरेसी रेट जो होता है तो 84.59% जो है वो साक्षरता दर है। तो ये आपको सबसे पहले बेसिक चीज़ें याद रखनी है बिलासपुर के बारे में। किसी भी डिस्ट्रिक्ट के बारे में सबसे पहले पढ़ोगे तो क्या याद रखोगे, एक तो कि नॉर्थ ईस्ट वेस्ट में कौन से उसके जिले पड़ते हैं, ठीक है, उसके बाद कितने जिलों के साथ सीमा लगती है टोटली। जब आपको नॉर्थ ईस्ट का पता होगा या इस मतलब कौन कौन सी डायरेक्शन में कौन कौन से है, तो ये आपको क्लैरिटी हो जाएगी कितने जिलों के साथ सीमा लगती है, ठीक है। और उसके बाद कि उसका जिले के रूप में गठन हुआ था, एरिया कितना है, जिला मुख्यालय, यानी कि हर डिस्ट्रिक्ट के साथ हम ये चीज़ें जो है वो बेसिक पॉइंट ज़रूर कवर करेंगे, ठीक है जी। ये हो गया आपको क्लियर। नहीं क्लियर होता है तो क्या करना है, आपने कमेंट करना है, बताना है कि कमेंट हमें जो है वो क्लियर नहीं हुआ है। अच्छा, बिलासपुर की अब बात करते हैं पहाड़ियों के बारे में। पहाड़ियों को जो है वो लोकल लैंग्वेज में धार भी बोला जाता है। और बिलासपुर की अगर बात करें तो यहाँ पर टोटल जो है वो सेवन धारें हैं, ठीक है, यानी कि सेवन पहाड़ियाँ हैं और इनसे रिलेटेड क्वेश्चन जो है वो बहुत पूछे जाते हैं, ठीक है, याद रखिए। तो टोटल सबसे पहले आपको ये याद रखना है कि सेवन जो है वो पहाड़ियाँ धार यहाँ पर पड़ती है, एक एक करके उनको जो है वो डिस्कस करते हैं, ठीक है जी। तो सबसे पहले आती है आपकी नैना देवी धार, ठीक है। नैना देवी धार के बारे में आप यहाँ पर देख लीजिए, ठीक है, ये नैना देवी धार है और यहाँ पर ये इस तरीके से धार होती है, मैंने आपको पहले ही बताया था, ठीक है। ये इस तरीके से जो है वो धारें होती है, ठीक है, जो कि और दो धारों के बीच के पार्ट को क्या कहा जाता है, आपका वैली कहा जाता है। अब इस इससे नैना देवी धार से रिलेटेड दो तीन पॉइंट आपको याद रखने हैं। एक तो इस पर यहाँ पर दो किले पड़ते हैं, यहाँ पर ये दिख रहे होंगे आपको किले की इमेज, तो दो किले यहाँ पर पड़ते हैं। सबसे पहला किला है आपका फतेहपुर किला और दूसरा किला है आपका कोट कहलूर किला, ठीक है। तो दो किले आपको अच्छे से याद रखने हैं, ये इमेज से आप याद रख सकते हैं कि ये जो है वो आपकी नैना देवी धार है और इस पर सबसे पहला किला पड़ता है फतेहपुर किला, ठीक है, या फिर कोट कहलूर किला, जो भी आप नंबर वाइज दे दें। और उसके बाद पड़ता है आपका कोट कहलूर, ठीक है। तो कोट कहलूर और फतेहपुर किला कौन सी धार पर पड़ते हैं, नैना देवी धार पर। और इस पर एक मंदिर भी पड़ता है, टेम्पल की इमेज यहाँ पर देख रहे होगे, कौन सा मंदिर है, नैना देवी मंदिर। तो इसी मंदिर के नाम पर क्या धार का नाम है, नैना देवी धार। तो ये धार आपको सबसे पहले याद रखनी है कि पहले नैना देवी धार है, ये इमेज क्लियर रखिएगा। एक साइड पर दो किले पड़ते हैं जिनका नाम है कोट कहलूर किला और फतेहपुर किला, और दूसरी साइड एक मंदिर भी पड़ता है जिसका नाम है नैना देवी मंदिर, ठीक है जी। ये चीज़ क्लियर हो गई। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगली जो है वो आपकी है कोट धार, ठीक है, ये है आपकी कोट धार। अब ये आपकी जो है वो कोट धार है और कोट धार पर जो है वो आपके चार किले पड़ते हैं, ठीक है। यहाँ पर देख रहे होंगे आप वन टू थ्री फोर, ठीक है, चार किले इस धार पर हैं। सबसे पहला कौन सा है, दगोगा मलोट किला, उसके बाद वसीहा किला, उसके बाद बछरेटू किला, ये इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। और एक आपका नोन या शिवाला किला जो है वो यहाँ पर पड़ता है। तो कोट धार पर जो है वो चार किले पड़ते हैं, यहाँ पर कोई ज़्यादा मंदिर नहीं पड़ता है, ठीक है, ज़्यादा फेमस मंदिर नहीं पड़ता है। तो ये आप याद रखिएगा कि बिलासपुर जिले की कोट धार पर आपके कितने टेम्प किले हैं वो हैं आपके चार किले, ठीक है। कौन कौन से? बछरेटू किला जो कि बहुत फेमस है, क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वसीहा किला, ठीक है, उसके बाद दगोगा मलोट किला और आपका नोन या शिवाला, इसका एक ही नाम है ये वाला किला, ठीक है। तो ये चारों किले आपके कहां पर पड़ते हैं? कोटधार पर पड़ते हैं। अच्छा, कोटधार की सबसे ऊंची चोटी जो है वो ककरेर है, ठीक है, 1430 मीटर की हाइट है इसकी ककरेर। अगर यहां पर इसकी चोटी की बात करें कि भाई इस धार में, इस धार में कौन सी चोटी सबसे ऊंची है, तो वो है आपकी ककरेर। तो इतने पॉइंट आपको कोटधार के बारे में याद रखने हैं। क्या दोबारा से रिपीट करेंगे कि कोटधार पर जो है वो चार किले हैं, आपकी इमेज सामने आपको दिख रही है, दिमाग में इस इमेज को आपको प्रिंट करना है कि भाई जब हम कोटधार पढ़ें तो चार किले हमारे नज़र में आने चाहिए कि वन एक यहाँ पर था, दूसरा यहाँ पर, तीसरा यहाँ पर, चौथा यहाँ पर, ठीक है। मतलब फर्स्ट ये था, सेकंड ये था, थर्ड ये था, ये फोर्थ ये था। तो नॉन शिवाला किला था, बछरेटू किला था, वसीहा किला था और दगोगा मलोट था। ये सारे किस पर पढ़ रहे थे? ये जो आपकी कोटधार थी इसके ऊपर पढ़ रहे थे, ठीक है जी। और बाकी आपने ऊपर देख लिया, नैना देवी धार पर दो किले एक साइड थे, एक जो है वो वहां पर टेम्पल भी था जो कि धार के नाम से ही टेम्पल है। नैना देवी आप गए भी होंगे, ठीक है, जहां पर सती माता के नैन गिरे थे, यानी कि आंखें गिरी थी, ये सारी चीजें आपको पता होंगी पहले से। तो नैना देवी धार पर दो ही किले हैं और उसके अलावा जो कोट धार है उस पर चार किले हैं, आप इमेज सामने देख सकते हैं, ठीक है। और इसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? ककरेर है, जिसकी हाइट जो है वो 1430 मीटर है। ये सीरीज चीज़ें आपको याद रखनी है और ये याद तब रहेंगी जब आप बार बार जो है वो पढ़ोगे, अच्छे से नोट्स बनाओगे और इसको समझोगे या फिर दोबारा से आप वीडियो देखोगे। तो अगली है आपकी झंझियार धार। अब ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है झंझियार धार, ठीक है। अच्छा, इस धार की ये आप पूरी धार देख सकते हैं, ये पूरी धार जो है वो आपकी झंझियार है। अब आप ऐसा इमेजिन कर लीजिए कि आप यहीं पर खड़े हैं और यहाँ पर आपको देखना है कि क्या क्या चीज़ें हैं, ठीक है। अब सबसे पहली जो चीज़ है वो मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, एक बार मैं पेन चेंज कर लेता हूँ कलर, ठीक है। देखिए यहाँ से एक जो है आपका नदी जा रही है, ठीक है, समझिएगा इसको। ये हमने नदी यहाँ पर ड्रॉ कर ली, एक रिवर जा रही है, ठीक है। इस रिवर को मैं बना देता हूँ ताकि आपको कन्फ्यूज़न ना हो, ठीक है। तो ये है आपकी रिवर। अब ये जो रिवर है इसका नाम है सीरखड, ठीक है। ये जा रहा है आपका सीरखड। सीरखड आपने पढ़ा होगा, सतलुज खड का सहायक, मतलब सतलुज नदी का सहायक खड है। तो ये जो आपकी झंझियार धार है जिसके बारे में हम पढ़ रहे हैं, ठीक है, इसको जो है वो सीरखड दो भागों में डिवाइड करता है। ये चीज याद रखिएगा कि जो झंझियार धार है आपकी जिसके बारे में हम पढ़ रहे हैं, इसको सीरखड जो है आप देख रहे हैं ना, दो भागों में डिवाइड कर दिया, बीच से निकल गया, एक पार्ट ये हो गया और दूसरा पार्ट ये हो गया, ठीक है, दो भागों में इसको जो है वो डिवाइड कर दिया। अब जो दक्षिणी भाग है, ठीक है, अगर आप इसको ऐसे इसको इस तरीके से अगर आप डायरेक्शन दें तो पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण, तो ये जो दक्षिण पार्ट है इसका, ठीक है, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ वाला, इसको बोला जाता है आपका बदोल, ठीक है। और जो उत्तरी पार्ट है उसको बोला जाता है आपका झंझियार, ठीक है। इसी के नाम पर धार का नाम पड़ता है। अब क्या हमने पढ़ा कि झंझियार धार जो है वो सीर खड़ उसको जो है वो दो भागों में डिवाइड करता है। आपके सामने है, बीचों बीच निकल गया, एक दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। दक्षिणी वाले भाग को बदोल कहा जाता है, ठीक है, और उपले वाले भाग को, उत्तरी भाग को जो है वो झंझियार कहा जाता है, ठीक है। तो ये चीज जो है वो आपको याद रखनी है। तो झंझियार धार सबसे पहले पढ़ लेते हैं। तो झंझियार धार पर एक किला है जो कि बहुत फेमस है, वो है आपका छातीपुर किला। इसे किसने बनाया था? इसे संसार चंद ने जो है वो बनाया था। जब संसार चंद ने बिलासपुर पर आक्रमण किया था उस समय जो है वो इसने झंझियार धार पर छातीपुर किले का निर्माण किया था। और ज़्यादा डिटेल हम जो है वो हिस्ट्री में डिस्कस करेंगे, बट फिलहाल के लिए आपको ये किला याद रखना है। तभी ये लाल हो रहा है, लाल यानी कि रक्त। जब वॉर होता है, लड़ाई होती है तो खून बहता है, तो उसके बाद जब आपका संसार चंद ने आक्रमण किया था तो उसके बाद इस लाल किले का, मतलब लाल किला, लाल किला नाम नहीं है, छातीपुर किला नाम है, बट रेड कलर का यहाँ पर इसलिए दिखाया गया है, ठीक है। अब ये जो बदोल साइड है तो यहाँ पर एक टेम्पल है जिसका नाम है बदोली देवी, ठीक है। इसको आपके साउथ वाले पार्ट को बदोल बोलते हैं, तो इसका नाम है बदोली देवी, यहाँ मंदिर भी है। और एक है यहाँ पर गुग्गा गेहड़वी का मंदिर, ठीक है, ये बदोल वाली साइड में, ठीक है जी। और इस धार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? झंझियार, जिसके नाम से धार है, 1100 मीटर की हाइट। तो इतने पॉइंट आपको झंझियार धार के बारे में याद रखने हैं और ये इमेज जो है वो अपने दिमाग में अच्छे से बिठा लीजिएगा। क्या इमेज है कि एक तो आपके सबसे पहली बात कि भाई सीरखड़ जो है वो इन दोनों को, मतलब झंझियार धार को जो है वो दो पार्ट में डिवाइड करता है, दक्षिणी पार्ट बदोल और उत्तरी पार्ट जो है वो झंझियार, ठीक है जी। उसके बाद जो बदोल वाला साइड है उसमें बदोली देवी का मंदिर, गुग्गा गेड़वी का मंदिर है, और जो झंझियार वाला साइड है उस पर जो है वो एक बहुत इंपॉर्टेंट किला है, छातीपुर किला, जो कि प्रतीक है कि संसार चंद ने जो है वो बिलासपुर पर आक्रमण किया था और इस छातीपुर किले का निर्माण जो है वो करवाया था, यानी कि उसने जो है वो बनवाया था। अच्छा, इसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? वो है आपकी झंझियार। तो ये चीज़ें जो है वो आपको याद रखनी है, ठीक है, इतना तो आप याद रख पाओगे। आगे बढ़ते हैं, आगे है आपकी त्यूनधार, ठीक है जी, त्यूनधार आ गई। त्यूनधार जो है वो इसकी लेंथ 10 किलोमीटर के करीब है, ठीक है जी, ये आपकी पूरी त्यूनधार है। अब इस पे एक किला है, मतलब किले कितने हैं इस पे, एक नहीं है, किले इस पे दो हैं, त्यून किला और सरयू नौरानगढ़ किला, ठीक है। अब यहाँ पर इतना स्पेस नहीं था कि मैं अलग अलग किले बनाऊँ, बट फिर भी मैंने आपको दिखा दिया कि इस पे जो है वो त्यूनधार पर दो किले हैं, ठीक है, जिसका पहला नाम है त्यून किला, त्यूनधार के नाम से त्यून किला, और सरयू किला भी है, ठीक है, जो कि आपका त्यूनधार पर पड़ता है। अच्छा, सबसे ऊंची चोटी भी इसकी सरयू है, तो उसके नाम से भी आप याद रख सकते हो कि सरयू नौरानगढ़ किला यहाँ पर पड़ता है, 1350 मीटर इसकी हाइट है। और यहाँ पर अगर मंदिरों की बात करें तो पीर व्याणु या पीर प्याणु मंदिर, हरम्बा देवी मंदिर और सिद्ध गुरुनाथ मंदिर, ये सारे मंदिर जो हैं वो कहाँ पर पड़ते हैं? त्यूनधार पर पड़ते हैं। तो तीन मंदिर, उसके बाद दो आपके कहाँ पर किले।
ये याद रखिएगा कहां पर, त्यून धार पर। त्यून किला और सरयून नौरानगढ़ किला, सरयून के नाम से आप चोटी भी याद रखिएगा, इस धार की सबसे ऊंची चोटी है। और उसके अलावा आपके मंदिर पीर प्याणु या पीर व्याणु, ठीक है, उसके बाद हरम्बा देवी और सिद्ध गुरुनाथ मंदिर, ये सारे कहां पर पड़ते हैं, ये आपके त्यूनधार में पड़ते हैं। अब ये मत सोचिएगा कि त्यूनधार के नाम से भी आ सकता है, आपसे अगर पूछ लिया कि हरम्बा देवी का मंदिर कौन से जिले में है, ठीक है, तो याद रखिएगा बिलासपुर के बारे में पढ़ रहे हैं, तो बिलासपुर जिले में है। तो इस तरीके से ये टेम्पल भी याद रखिएगा आप, ठीक है जी। बाकी जो बचे खुचे टेम्पल हैं वो भी मैं आगे कवर करवाने वाला हूँ। तो ये त्यूनधार आपके समझ आ गई अच्छे से कि लेंथ इसकी 10 किलोमीटर है, सबसे ऊंची चोटी सरयू, त्यून किला यहाँ पर पड़ता है क्योंकि त्यूनधार नाम है और सरयू की चोटी यहाँ पे सबसे ऊंची है तो उसी के नाम से सरयू नौरानगढ़ किला है। उसके बाद पीर व्याणु, हड़म्बा देवी, हरम्बा देवी, ठीक है, और सिद्ध गुरुनाथ मंदिर जो है वो यहाँ पर पड़ते हैं इस वाली धार पर, ठीक है। आप यहीं पर खड़े हो अभी और ये सारी जगह जो है वो विजिट कर रहे हो। अगली चल जाते हैं बहादुरपुर धार, ये बहुत इंपॉर्टेंट है बहादुरपुर धार, ठीक है जी। अब बहादुरपुर धार के साथ भी सेम प्रोसेस है कि यहाँ पर एक नदी निकलती है, ठीक है, ये वाली नदी निकली जिसका नाम है अली खड्ड, सतलुज का ही सहायक खड्ड है। ये खड्ड आपका जो है वो यहाँ से निकला और इसने क्या किया, इसने आपकी जो बहादुरपुर धार थी उसको दो भागों में डिवाइड कर दिया। अब दक्षिणी भाग क्या है उसको बहादुरपुर बोला जाता है और जो सेकंड वाला पार्ट है उसको जो है वो ततोहो बोला जाता है, ठीक है जी। ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। कौन सा खड्ड ने डिवाइड करी, अली खड्ड ने। अली खड्ड ने जो है वो बहादुरपुर धार को दो भागों में डिवाइड कर दिया, जिसमें से एक पार्ट को जो है वो बहादुरपुर बोला गया और दूसरे पार्ट को जो है वो ततोहो बोला गया, ठीक है जी। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, यहाँ पर आप किला देखोगे तो दूसरे किलों से थोड़ा अलग है। ऊपर जो किले थे ये आपने देखे होंगे, ये किले छोटे छोटे किले, बट यहाँ पर आपको जो किला दिखेगा वो बड़ा दिखेगा। रीजन इसका क्या है कि एक तो ये सबसे बिलासपुर का सबसे ऊंचा स्थान है, ये किला जहां पर बना है वो 1980 मीटर का है, सबसे ऊंचा स्थान है। और दूसरा बहादुरपुर किला यहां पर बना है जिसका बहादुरपुर किला नाम है या फिर बहादुरगढ़ भी बोलते हैं इसको। तो ये कहलूर के राजा विजयचंद का जो है वो ग्रीष्मकालीन विश्राम स्थल था, यानी कि जब गर्मियों की छुट्टियां मनानी होती थी विजयचंद राजा ने, तो वो यहां पर आता था सबसे ऊंचे स्थान पर, क्योंकि हवा अच्छी चलती थी, ठंडक रहती थी, ठीक है, हवाएं अच्छी चलती थी, तो किला भी भाई उस हिसाब से बनाया गया था। तो ये कहाँ का सीन है पूरा, ये है आपका बहादुरपुर धार का। एक साइड बहादुरपुर है, एक साइड ततोहो है। इतना ज़्यादा नहीं पूछा जाएगा कि कहाँ पर है, किस तरीके से है, बट ये दो आपको याद रखने हैं कि अली खड्ड जो है वो इनको डिवाइड करता है, एक साइड बहादुरपुर एक साइड ततोहो है। और बहादुरपुर किला या बहादुरगढ़ किला बनाया गया था जो कि विजयचंद की ग्रीष्मकालीन राजधानी, मतलब कि विश्राम था, राजधानी समझ लीजिए एक तरीके से आप, ठीक है, क्योंकि ये बिलासपुर का सबसे ऊंचा स्थान है। अब जितना ऊंचा होगा हवाएं अच्छी चलेगी, ठंडक रहेगी, तो भाई गर्मियों में रेस्ट करने का मजा उतना ज़्यादा आएगा। तो ये सारी चीज़ें आप समझ गए। आगे बढ़ते हैं रतनपुर धार। अब ये भी यहाँ पर आप किला देखोगे, ठीक है, बट ये कलर में जो है वो रेड है। रेड का मतलब यहाँ पर क्या है, रेड का कलर का मतलब है कि यहाँ पर वॉर हुई है, ठीक है, ये एक रीज़न है किसी ना किसी वॉर का, किसी ना किसी मतलब की लड़ाई का। तो रतनपुर धार के बारे में हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं। रतनपुर धार की लेंथ जो है वो 11 किलोमीटर है और ये यहाँ पर एक जो किला है उसका नाम है रतनपुर किला, यानी कि रतनपुर धार पर ये वाला किला जो आप देख रहे हो ये रतनपुर किला है।
अच्छा, ये वो किला है जहां पर अंग्रेज जनरल ऑक्टरलोनी ने गोरखा कमांडर अमर सिंह थापा को हराया था। इनकी स्टोरी हम पढ़ेंगे कि अमर सिंह थापा को किसने इनवाइट किया था। ये इनवाइट किया गया था संसार चंद से रिलेटेड, कि संसार चंद ने जब बिलासपुर पर आक्रमण किया था तो इसको इनविटेशन किया था अमर सिंह थापा को, ठीक है। फिर इसने संसार चंद को हराया, उसके बाद डेविड ऑक्टरलोनी ने इसको हराया, ठीक है। तो ये पूरा हम हिस्ट्री में पढ़ेंगे, बट एक चीज याद रखिएगा कि ये जो हराया गया था ये इसको आधार मानकर, यानी कि जो आपका जनरल ऑक्टरलोनी था उसका बेस जो था वो रतनपुर किला था, तो उसने अमर सिंह थापा को हराया था, तो इसलिए ये रेड है क्योंकि इसका संबंध जो है वो लड़ाई से है, ठीक है। वो आपका ब्लू था क्योंकि वो बिल्कुल आपका चिल्ड, जैसे आपका पानी होता है ना ठंडा बिल्कुल नीला, उस तरीके से था क्योंकि वहां पर छुट्टियां मनाया नहीं जा, मनाई जाती थी, ठीक है। और यहाँ पर आपका जो है वो एक लड़ाई हुई थी, तो ये थी आपकी रतनपुर धार। रतनपुर धार पर है आपका रतनपुर किला, जहां पर अंग्रेज जनरल ऑक्टरलोनी ने गोरखा कमांडर अमर सिंह थापा को हराया था बुरे तरीके से, ठीक है, रतनपुर किले पे। तो ये चीज आपको जो है वो इसके बारे में याद रखनी है। फिर आती है आपकी बांदला धार। बांदला धार जो है वो आपकी सत्रह एक किलोमीटर है। अच्छा, इसमें कोई आपका यहाँ पर इसमें आपको जो है वो किला वगैरह याद नहीं रखना है, बस ये चीज़ याद रखिएगा कि ये क्या हो रही है, ये पैराग्लाइडिंग हो रही है। तो इसके इस स्थान को जो ये बांदला धार है इसको पैराग्लाइडिंग के लिए चुना गया है, ठीक है जी। और इसके साथ साथ यहाँ पर एक कॉलेज भी है, हाइड्रो इंजीनियर कॉलेज, ठीक है। तो इसी धार पर जो है वो एक हाइड्रो इंजीनियरिंग कॉलेज भी खोला गया है। तो ये सबसे अलग हो गए क्योंकि यहाँ पर जो है वो आपका कोई किला या फिर मंदिर नहीं है, यहाँ पर है आपका एक तो पैराग्लाइडिंग के लिए और दूसरा है हाइड्रो इंजीनियरिंग कॉलेज के लिए। तो ये थी आपकी सात धार, ठीक है। एक बार दोबारा से ऊपर की तरफ चलेंगे अगर आपके पास टाइम है, ठीक है, कि हमने क्या पढ़ा। हमने सबसे पहले पढ़ी नैना देवी धार, कोट कहलूर किला, उसके बाद फतेहपुर किला और नैना देवी मंदिर, ठीक है। ये आपको इमेज याद रखनी है। दूसरी हमने पढ़ी कोटधार। कोटधार में सबसे ज्यादा किले हैं, ये सोच लीजिए, दगोगा मलोट, वसीहा, बचरेटू, नॉन शिवाला, ठीक है, सबसे ऊंची चोटी ककरेर। उसके बाद झंझियार धार। झंझियार धार तो बहुत इंपॉर्टेंट बन जाती है क्योंकि यहाँ पर संसार चंद ने छातीपुर किला बनाया था। फिर बदोली देवी का मंदिर भी है, गुग्गा गेड़वी का मंदिर भी है। सीरखड़ जो है वो इनको दो भागों में डिवाइड करता है झंझियार धार को, ठीक है। उसके बाद त्यून धार आती है। त्यून धार की सबसे ऊंची चोटी सरयूं है, पीर व्याणु, हरम्बा और सिद्ध गुरुनाथ यहाँ पर मंदिर है और त्यून किला और सरयूं नारायणगढ़ किला यहाँ पर पड़ता है। उसके बाद बहादुरपुर धार, ठीक है, बिल्कुल चिल्ड एकदम प्लेस, सबसे ऊंचा प्लेस है 1980 मीटर का, ठीक है, बिलासपुर का। तो यहाँ पर क्या था कि राजा ने इसको, विजय चंद ने जो है वो ग्रीष्मकालीन अपना विश्राम स्थल बनाया था कि भाई मैं तो रेस्ट वहां पर जाके करूंगा। अलीखड़ जो है वो इसको दो भागों में डिवाइड करता है, तो तोहो और बहादुरपुर। रतनपुर धार डेविड ऑक्टरलोनी ने रेड मार्क में है तो बहुत फेमस है, रतनपुर किला है। अंग्रेज जनरल ऑक्टरलोनी ने गोरखा कमांडर अमर सिंह थापा को हराया था। और बांदला धार में इन सब चीज़ों से अलग पैराग्लाइडिंग, भाई आप चिल मारिए, पैराग्लाइडिंग करिए यहाँ पर आके, ठीक है, उसके लिए स्थान चुना गया है। और हाइड्रो इंजीनियरिंग कॉलेज भी जो है वो खोला गया है। लेंथ अप्रॉक्स है सत्रह किलोमीटर। लेंथ वगैरह आपसे जो है वो नहीं पूछी जाएगी। तो I hope आपको ये सारी धारें जो है वो क्लियर हो गई होंगी अच्छे से, ठीक है। ये इमेजेस मैंने इसलिए ही प्लेस करी थी ताकि आपके दिमाग में भी प्लेस हो जाए अच्छे से और आप इसको कभी जो है वो भूले मत। ये हो गया।
आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं बिलासपुर की घाटियों के बारे में, ठीक है। तो घाटियां मैंने आपको बताई थी क्या होती है, वैलीज क्या होती है, ठीक है। घाटियां वो होती है जब आपकी दो धारों के बीच में कोई जो आपका स्थान होता है उसको जो है वो घाटी बोला जाता है। तो आपका यहाँ पर देख लीजिए, ये आपकी मान लीजिए कोई वैली है, ठीक है, मतलब सॉरी वैली नहीं, ये आपकी कोई जो है वो हिल है, ठीक है, और उसके बीच में जो स्थान है ये आपका घाटी होगा। तो बिलासपुर में तीन ही घाटियाँ हैं, सतलुज घाटी, चैतो घाटी और दानवीन घाटी, ठीक है। ये याद रखना है आपको, बिलासपुर में कितनी घाटियाँ हैं, तीन घाटियाँ हैं, सतलुज घाटी फर्स्ट, सेकंड आपकी चैतो घाटी और थर्ड है आपकी दानवीन घाटी। अब इतने ही क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, नाम से ही पूछा जाएगा कि कौन सी घाटी कहां पर पड़ती है। बस हाँ, यहाँ पर दानवीन घाटी के बारे में आपको एक चीज़ याद रखना है कि ये जो है वो आपकी बहादुरपुर और बांदला धार के बीच में पड़ती है। अभी हमने ऊपर पढ़ा था बहादुरपुर और बांदला धार, उसके बीच में कौन सी घाटी पड़ती है, उसके बीच में दानवीन घाटी पड़ती है। बस इतनी आपको घाटियों से रिलेटेड याद रखना है, इससे बाहर से आपसे क्वेश्चन जो है वो नहीं पूछा जाएगा। क्या याद रखना है, तीन घाटियां पड़ती है, सतलुज घाटी, चैतो घाटी और दानवीन घाटी। और मैंने बताया था आपको कि भाई दो धारों के बीच में, यानी कि आपकी जो पहाड़ियां होती हैं उनके बीच में जो है वो आपकी एक घाटी होती है। तो बहादुरपुर धार और बांदला धार के बीच में कौन सी है, दानवीन घाटी, ठीक है। ये क्लियर हो गया बिलासपुर की घाटियां, आपको धारें समझ आ गई, पहाड़ियां समझ आ गई, आपको घाटियां समझ आ गई अच्छे से। आगे बढ़ते हैं बिलासपुर की नदियों के बारे में। अच्छा, नदियों के बारे में मैं पहले भी बहुत चीज़ें आपको बता चुका हूँ। सतलुज नदी हम अच्छे से कवर कर चुके हैं, अगर आपने वो वाला पार्ट नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाकर चेकआउट कीजिएगा। फिर भी थोड़ी बहुत चीज़ें मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। देखिए, सतलुज नदी यहाँ की जो है वो मुख्य नदी है। बिलासपुर की जो आपकी मुख्य नदी है वो है आपकी सतलुज। कसौल से बिलासपुर में प्रवेश करती है और भांकड़ा से जो है वो हिमाचल को छोड़कर पंजाब में चली जाती है। कई बार ये नेला भी लिखा होता है, नेला गांव, तो ये भी ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपको याद रखना है, ठीक है। और इसी नदी को आधार मानकर 1809 में अंग्रेजों और महाराणा रणजीत सिंह के बीच में जो है वो संधि हुई थी, ठीक है। ये हम हिस्ट्री में कवर करेंगे, इसलिए मैंने इसको ज़्यादा यहाँ पर ऐड नहीं किया। तो ये बिलासपुर है मान लीजिए, ठीक है। तो ये वाला पॉइंट दोबारा से समझा देता हूँ। कसोल है मान लीजिए, ये कसोल से आपकी एंट्री हुई रिवर की, आपका बिलासपुर में पूरा यहाँ पर घूमी फिरी और उसके बाद ये एंट्री जो थी ये थी आपकी भांकड़ा गांव, जहाँ से ये निकल कर जो है वो पंजाब में चली गई, ठीक है। बाकी और डिटेल में जानना चाहते हो तो रिवर वाली वीडियो जो है वो ज़रूर देखिएगा। और 1809 में इसी नदी को आधार मानकर, यानी कि सतलुज रिवर को आधार मानकर अंग्रेजों और महाराणा रणजीत सिंह के बीच में जो है वो क्या हुई थी, संधि हुई थी। तो ये हो गया कसौल से, और कसोल याद रखना है और उसके बाद आपको भांकड़ा गांव याद रखना है। फिर आता है आपका सीरखड। देखिए, सीरखड जो है वो बिलासपुर में सतलुज की सबसे बड़ी सहायक नदी है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है कि बिलासपुर में सतलुज की सबसे बड़ी सहायक नदी या खड्ड कौन सी है, तो वो है आपकी सीरखड, जिसके बारे में अभी मैं हमने ऊपर जो है वो पढ़ा था। अच्छा, जिला मंडी से ये निकलती है, एग्जैक्ट प्लेस नहीं बताया। हटवाड़ से बिलासपुर में प्रवेश करती है और सेरी के पास जो है वो बिलासपुर सतलुज में मिल जाती है। यानी कि मान लीजिए ये सतलुज नदी आ रही है, ये आपकी आ रही है कौन सी, सीरखड, ठीक है। ये आपका सीरखड आ रहा है, ये आपका सतलुज आ रहा है। तो जिस प्लेस पर ये मिलती है, ठीक है, वो प्लेस कौन सा है, वो प्लेस है आपका सेरी।
ठीक है, सेरी नामक स्थान पर जो है वो सतलुज में मिल जाती है। और ये मान लीजिए बिलासपुर की बाउंड्री है, तो बिलासपुर की बाउंड्री में कहाँ से एंटर करती है? हटवाड़ से। ये आपको दो पॉइंट तो याद रखने हैं, ठीक है जी। अच्छा, इसकी सहायक खड्डे भी है, सीरखड की ऊपर से सूकर और सरियाली, ठीक है, ये हमीरपुर से आती है और बलगार गांव में जो है वो इनमें मिल जाती है। अब ये बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग कई बार हो जाता है, बट जैसे जैसे आप पढ़ते रहोगे आपके दिमाग में एकदम क्लियर होता चलेगा कि क्या क्या चीज़ें हमने पढ़ी है। बट ये तो आपको याद रखना ही है कि सीरखड जो है वो सतलुज की सहायक नदी है और उसके अलावा सेरी नामक स्थान पर सतलुज में मिलती है, मैंने आपको दिखा दिया। और एंट्री कहाँ से होती है? हटवाड़ से होती है, कहाँ पर? बिलासपुर में। सहायक इसकी सुकर खड और सरियाली खड है जो कि हमीरपुर से आती है और बलगांव, बलगार नामक गांव में जो है वो इसमें मिल जाती है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका गंबर खड। गंबर खड भी सतलुज का सहायक खड है, शिमला के तारा देवी से निकलता है, ठीक है। मान लीजिए ये आपका तारा देवी है, ठीक है, तारा देवी, ये निकला आपका कौन सा खड? गंभर खड, ठीक है, तारा देवी से निकला शिमला से। और ये आपकी है बिलासपुर की एंट्री। तो ये पॉइंट कौन सा हो गया? ये पॉइंट हो गया आपका नेरी गांव, ठीक है जी। और फिर ये आपका निकल गया, यहां से आपकी मान लीजिए सतलुज नदी आ रही है, अब ये सतलुज नदी में मिलेगा तो ये वाला पॉइंट कौन सा हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका दगरान, दगरान या डंगरान इसको बोला जाता है। तो आप क्लियर समझ गए? एक बार मैं आपको चेंज करके दिखा देता हूं कि ये आपका तारा देवी था, ठीक है, शिमला में स्थित है, यहां से आपका गंबरखड निकला, ठीक है। ये बिलासपुर की बाउंड्री थी, यहाँ पर जो है इसने एंट्री ली नेरी गांव से, और फिर ये बिलासपुर नदी यहाँ को बह रही थी, तो ये वाला पॉइंट जहाँ पर ये आपस में मिले वो है आपका दगरान, ठीक है। तो इस तरीके से आप मैप बनाकर थोड़े थोड़े अपने आप तरीके से बनाइए, जहाँ पर भी आप नोट्स बना रहे हैं तो आपको याद रहेगा। तो दगरान में जो है ये सतलुज में मिल जाती है, नेरी गाँव में बिलासपुर में प्रवेश करती है, ठीक है जी। अलीखड़ के बारे में बात करें तो ये भी सतलुज का सहायक खड्ड है, वही बात है। मान लीजिए ये जो है वो आपका पड़ता है अर्की, अर्की है कहाँ पर? आपका सोलन में। यहाँ से निकला आपका, मतलब कि सोलन की अर्की तहसील बहुत जगह दिया होगा, बट गांव का नाम कहीं कहीं पर मिलता है जो कि है आपका मंगू गियाना, मंगू गियाना। तो ये नाम याद रखिएगा, मंगू गियाना, और अर्की तहसील जो है वो याद रखिएगा। तो यहाँ से निकला आपका कौन सा? अलीखड़। अलीखड़ ने बोला भाई चलो मैं घूम के आता हूँ, अलीखड़ निकल गया। उसके बाद यहाँ पर बिलासपुर की जो है वो आपकी सीमा आ गई, ठीक है। तो एंट्री तो लेनी थी, ठीक है, तो भाई इसने अपना पास पूस कटाया। यहाँ से एक <clears throat> गांव पड़ता है कौन सा? कोठी हरार। कोठी हरार से इसने अपने पास ले लिया बिलासपुर में एंट्री करने का। कोठी हरार की जगह कई बार मनोठी भी लिखा होता है, तो ये भी याद रखिएगा। तो इसने एंट्री का पास ले लिया और फिर ये आगे चल दिया। अब इसे लगा अकेला जाने में कोई बेनिफिट है नहीं, तो इसे सामने से आती दिखी सतलुज नदी, तो ये जाकर जो है वो सतलुज नदी में मिल गया। और ये जो पॉइंट था जहाँ पर ये मिला था उस प्लेस को बोला गया आपका वैरी घाट।
वैरी घाट। तो यार किसी भी तरीके से स्टोरी बनाकर याद रखिए, जैसे भी रखिए, आपको जिस तरीके से याद रह सकता है उस तरीके से रखिए, ठीक है। तो अर्की से चला था कौन, अलीखड़। कोठी हरार में पास लिया कि बिलासपुर में एंट्री मारता हूं, कोठी हरार से पास लेकर अंदर गया, घूम फिराकर अकेला जब घूमा नहीं गया तो सतलुज नदी पर वैरी घाट में जाकर जो मिल गया। तो वैरी घाट, कोठी हरार और मंगू ज्ञाना से जो है वो निकला था, ठीक है, अर्की तहसील से। तो ये चीज़ें आपको जो है वो याद रखनी है। तो ये अलीखड़, गंबरखड़ और सीरखड़ ये सतलुज के सहायक है और मुख्य नदी जो बिलासपुर की है वो आपकी सतलुज नदी है, ठीक है। बाकी नदियों के बारे में मैंने आपको अच्छे से पढ़ाया है। अब बात करते हैं टैंक, टोबा, होज। देखिए टैंक यानी कि जो पानी के टैंक होते हैं, ठीक है, टोबा भी उनको स्थानीय भाषा में बोलते हैं, होज भी उन्हीं को ही बोलते हैं। तो आप को एग्जाम में टैंक भी आ सकता है, टोबा भी आ सकता है और होज भी आ सकता है, ठीक है। अब पुराने समय में राजाओं के टाइम में इन्हें जो है वो पानी की समस्या से निपटने के लिए बनाया जाता था, जैसे कि लोगों ने कपड़े धोने हैं, पशुओं के लिए पानी लेना है, ठीक है, कुछ भी, तो उसके लिए ताकि पानी की कमी ना हो तो टैंक, टोबा और होज जो है वो बनाए जाते थे, एक ही नाम है, ठीक है। तो अब Bilaspur District में कितने जो है वो आपके टैंक या टोबा या जो आपके होज है, तो इस तरीके के होते थे कुछ। तो होज रिवालसर सबसे पहला, उसके बाद जगत खाना टैंक, उसके बाद स्वारघाट टैंक, फिर संघवाना टैंक, कसोल होज, नैना देवी होज, या फिर आप टैंक भी बोल सकते हैं, ठीक है, टैंक टैंक लिख लीजिए, और जमठाल होज या फिर आपका टैंक। तो ये आपके कहाँ पर हैं, ये आपके बिलासपुर में पड़ते हैं। तो आपसे क्वेश्चन आ सकता है कि जगत खाना टैंक कहाँ पर है, तो आप लगाओगे बिलासपुर। सवारघाट टैंक कहाँ है, बिलासपुर। जमठाल टैंक कहाँ है, बिलासपुर। नैना देवी तो आप याद ही रखोगे। कसोल ये याद रखिएगा क्योंकि ये नाम से फिर कई बार कंफ्यूजन हो जाती है। कसोल टैंक कहाँ पर है, बिलासपुर में, ठीक है जी। रिवालसर टैंक कहाँ पर है, ठीक है, ये कहाँ पर है आपका, बिलासपुर में। तो कसोल और रिवालसर तो अच्छे से याद रखिएगा, ठीक है। बाकी जगत खाना टैंक, संघवाना टैंक, स्वारघाट टैंक, नैना देवी और जमठाल ये भी सारे कहाँ पर है, बिलासपुर में है, ठीक है। अब इनमें से कितनों के बारे में आपने थोड़े पॉइंट याद रखने हैं। सबसे पहले जगत खाना टैंक, इसका निर्माण जो है वो राजा हीरा चंद ने करवाया था 1874 में, ठीक है। 200 वर्ग किलोमीटर में अप्रॉक्स ये फैला हुआ है, ठीक है। वर्ग किलोमीटर याद रखिए चाहे ना रखिए, बट आपको ये याद रखना पड़ेगा राजा हीराचंद ने इसका निर्माण करवाया था। अच्छा, जगत खाना टैंक और सवार घाट टैंक एक ही साल में बने थे 1874 में, एक ही राजा के द्वारा, राजा हीराचंद, ठीक है। ये 200 वर्ग किलोमीटर का है और ये आपका 350 वर्ग किलोमीटर का है, ये चीज़ याद रखिएगा। तो दो तो आपके क्लियर हो गए, जगत खाना टैंक और आपका स्वारघाट टैंक किसने करवाया था, हीराचंद ने। जब हिस्ट्री पढ़ेंगे तब भी आपका यहाँ पर रिवाइज हो जाएगा। फिर संगवाना टैंक जो है वो 1800 राजा विजय चंद ने बनाया था। एग्जैक्ट इसकी डेट मुझे भी नहीं पता है वैसे, बट ये 1874 नहीं है, ये यही वाला प्रिंट हो गया है। सिंपल सा आपको याद रखना है कि राजा विजय चंद ने जो है वो संगवाना टैंक को बनाया था, ठीक है, और इसका भी 200 वर्ग किलोमीटर के आसपास है, इतना ज़्यादा। जमठाल टैंक जो है वो 1000 वर्ग मीटर के आसपास है और नैना देवी होज जो है वो 1200 वर्ग मीटर के आसपास है। अब ये तो आपसे तभी पूछे जाएंगे जब उनका खुद का लेवल बहुत ज़्यादा हाई होगा HPPSC वालों का, ठीक है, बट मैंने आपको पढ़ा दिया।
इंपॉर्टेंट क्या है कि जगत खाना टैंक और सवारघाट टैंक हीराचंद ने बनाए थे और संगवाना टैंक राजा विजयचंद ने बनाए थे। और उसके अलावा रिवाल्सर टैंक कहाँ पर है भाई? बिलासपुर में। कसोल टैंक कहाँ पर है? बिलासपुर में। जगत खाना टैंक कहाँ पर है? बिलासपुर में। सवारघाट टैंक कहाँ है? बिलासपुर में। संगवाना बिलासपुर में। नैना देवी तो पता ही है। और जमठाल कहाँ पर है? बिलासपुर में। अब तक तो दिमाग में छप जाने चाहिए। तो इतने ही टैंक आपको, ये टैंक आपको ज़्यादातर बिलासपुर में देखने को मिलेंगे, बाकी और कहीं नहीं देखने को मिलेंगे, ठीक है। अगर मिलेंगे भी तो हम कंप्लीट कर लेंगे, बट ज़्यादातर यहीं पर है। तो ये चीज़ जो है वो आपको याद रखनी है। आगे बढ़ते हैं बिलासपुर की झीलों के बारे में। अच्छा, बिलासपुर में कोई भी आपकी नेचुरल लेक जो है वो नहीं है, ठीक है। तो ये तो आपको पता ही होगा कि कौन सी लेक यहाँ पर पड़ती है। तो यहाँ पर पड़ती है एक मैन मेड लेक जो कि है गोविंद सागर झील। himachal pradesh की सबसे बड़ी मानव निर्मित झील है, ठीक है। क्षेत्रफल 161 वर्ग किलोमीटर, लंबाई 88 किलोमीटर। अब ये है आपकी गोविंद सागर, डायग्राम है सिर्फ, ठीक है। जब भी कोई आपका डैम बनता है तो उसके कारण जो भी पानी इकट्ठा होता है उसमें झील बन जाती है। अब ये डैम कौन सा है? ये है आपका भाखड़ा बांध। उन्नीस में बनकर तैयार हुआ था। हाइट इसकी जो है, ये इसकी जो हाइट है वो 225 मीटर है, ठीक है। और ये है आपकी गोविंद सागर। अच्छा, गोविंद सागर दो सौ छप्पन गांव को डुबाकर बनी है। अब आप एक तरीके से आइडिया लगा लो, एक गांव कितना बड़ा होता है तो दो सौ छप्पन गांव कितने बड़े होते हैं। तो अट्ठासी किलोमीटर की लेंथ है, दो सौ छप्पन गाँव जो है वो जलमग्न हुए थे इसको बनाने में। तो ये आपको याद रखना है। बाकी झीलों के बारे में डिटेल वीडियो मैंने बनाई हुई है हर एक डिस्ट्रिक्ट की, वो आप चेकआउट कर सकते हो। बट बिलासपुर के पॉइंट ऑफ व्यू से गोविंद सागर झील जो है वो आपको याद रखनी है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं बिलासपुर के झरनों के बारे में। तो यहाँ पर बिलासपुर के झरनों की बात करें तो तीन झरने हैं, ददराना, लुंड और बस्सी, ठीक है। ये तीन झरने जो है वो आपके बिलासपुर में पाए जाते हैं। नाम से ही पूछे जाएंगे, ददराना हो गया आपका, लुंड हो गया और बस्सी हो गया, ये झरने आपके Bilaspur District में पाए जाते हैं, ठीक है। याद हो गया। बाकी ज़्यादा इसमें ये नहीं है कि कहाँ कितनी किलोमीटर, वो सारी चीज़ें आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। आपको सिर्फ ये याद रखना है कि कौन सा जो है वो कहाँ पर पड़ता है, ठीक है। और इसको जब आप बार बार पढ़ोगे, इसमें शॉर्ट ट्रिक कोई नहीं है कि भाई ददराना को याद करने की मैं कोई शॉर्ट ट्रिक बता दूं, ऐसा कुछ नहीं है। जब बार बार रिवीजन करते रहोगे तो आपको याद होता रहेगा। आगे बढ़ते हैं बिलासपुर के मंदिर के बारे में। टेम्पल्स कौन कौन से बिलासपुर में है, ठीक है। बिलासपुर के मंदिरों के बारे में अगर बात करें तो आपका नैना देवी मंदिर, नैना देवी धार पढ़ ली तो आपको पता ही है उस धार पे ही जो है वो नैना देवी मंदिर था। फिर आपका गोपाल जी मंदिर है, मुरली मनोहर मंदिर है, देव भाटी मंदिर है, शिव मंदिर है जो कि बछरेटू है, बछरेटू किला भी पड़ा था। बाबा बालकनाथ मंदिर है शाहतलाई में, नरसिंह देव मंदिर है, नाहर सिंह भी बोलते हैं इसको, और रंगनाथ मंदिर है। तो ये सारे मंदिर कहाँ पर हैं? ये आपके पड़ते हैं बिलासपुर में। कौन कौन सा? नैना देवी तो आपको याद हो ही गया होगा, गोपाल जी याद रखना है, मुरली मनोहर, देव भाटी इंपॉर्टेंट है, ये भी याद रखना है। शिव मंदिर बछरेटू तो आपको याद ही रखेगा, बछरेटू किला आपने पढ़ा है। बाबा बालकनाथ शाहतलाई याद रखना है, ठीक है। नरसिंह देव मंदिर या नाहर सिंह, ठीक है, नाहर सिंह बहुत बार पूछा जाता है, ये याद रखना है। और रंगनाथ मंदिर, ये सारे मंदिर कहाँ पर पड़ते हैं? ये सारे मंदिर पड़ते हैं आपके Bilaspur District में, ठीक है जी। कौन कौन से?
नैना देवी, गोपाल जी, मुरली मनोहर, ठीक है, देव भाटी, शिव मंदिर, बछरेटू, बाबा बालकनाथ, शाहतलाई, नरसिंह देव या नाहर सिंह देव और रंगनाथ मंदिर। अब इसमें से भी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। नैना देवी मंदिर का निर्माण जो है वो वीरचंद चंदेल ने करवाया था, वो वहाँ पर जो नैना देवी धार पर था, ठीक है, और यहाँ पर सती माता के नयन गिरे थे, यानी कि आंखें गिरी थी, ठीक है। आपको याद होगा अगर आपने देखी होगी स्टोरी वगैरह, दक्ष की पुत्री जो सती माता थी, ठीक है, तो उनके नयन जो है वो यहाँ पर गिरे थे। अच्छा, ये मंदिर जो है वो गुंबदाकार शैली का है, तो ये इंपॉर्टेंट बन जाता है। गुंबदाकार शैली का बिलासपुर का कौन सा मंदिर है, तो वो है आपका नैना देवी, ठीक है। अच्छा, गोपाल जी मंदिर का निर्माण 1938 में राधा राजा आनंद चंद ने करवाया था, 1938 में, ठीक है। और मुरली मनोहर मंदिर का निर्माण राजा अभयसद चंद ने करवाया था। देवभाटी मंदिर का निर्माण राजा दीपचंद ने करवाया था। और नारसिंह मंदिर जो है, ये नरसिंह हो गया, ये नारसिंह है वैसे, नारसिंह धोलरा में स्थित है, धोलारा में या धोलरा में स्थित है। तो इतने पॉइंट आपको मंदिर के बारे में याद रखने हैं, उससे ज़्यादा कुछ याद रखने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ आपको ये पता होना चाहिए कि कौन सा मंदिर कहाँ पर पड़ता है, ठीक है। इतना तो आप याद रख लोगे। नैना देवी का निर्माण वीरचंद ने, गोपाल जी मंदिर का निर्माण आनंद चंद ने, मुरली मनोहर मंदिर का निर्माण अभयसंद चंद ने और देवभाटी मंदिर का निर्माण दीपचंद ने। बाकी हिस्ट्री में भी बहुत सारे जब राजाओं के बारे में पढ़ेंगे तो पढ़ेंगे कि उन्होंने क्या क्या चीज़ें जो है वो बनाई थी, बट फेमस चीज़ें जो है वो यही है, फेमस मंदिर जो है वो आपको यही पढ़ना है, ठीक है जी। parikshabooster को आप फॉलो कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, ठीक है, ज़रूर से एक बार चेकआउट कीजिएगा, current affairs की काम आएगा। अच्छा, लोकगीत की बात करें बिलासपुर के तो मोहना, गंभरी, बालो और जुज्यूती, ठीक है, जू जुज्यूती कुछ भी पढ़ लीजिए, ठीक है, अलग अलग बुक्स में अलग अलग मेंशन किया होता है। तो मोहना अपने बालों को लेकर बहुत गंभीर थी, इस तरीके से भी आप याद रख सकते हो, मोहना अपने बालों को लेकर बहुत गंभीर थी, ठीक है, मोहना, गंभीरी और बालों और जिज्यूती तो आपको याद रखना ही है। लोकनाट्य की बात करें तो स्वांग जो है वो बिलासपुर का लोकनाट्य है। बांठड़ा जो है करियाला को बोला जाता है, करियाला आई थिंक शिमला का है, इसको जो है वो बिलासपुर में क्या बोला जाता है, बांठड़ा बोला जाता है, ठीक है। लोकनाट्य स्वांग जो है वो याद रखिएगा। मोहना, गंभीरी, बालो, ज्योति, ठीक है, मोहना अपने बालों को लेकर बहुत ज़्यादा गंभीर थी, ठीक है, होते हैं ना लड़कियों को बाल प्यारे, तो मोहना एक लड़की थी जिसको अपने बालों से बहुत प्यार था, तो उसके लिए बहुत गंभीर थी, तो मोहना, गंभीरी, बालो, जिज्योति याद रखिएगा, ठीक है, ये चीज़ आपको याद रखनी है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। आगे बढ़ते हैं त्योहार और मेले के बारे में। बिलासपुर के कौन कौन से फेमस त्योहार है, तो सबसे इंपॉर्टेंट आता है नलवाड़ी मेला, जिससे क्वेश्चंस पूछे भी जाते हैं। अच्छा, नलवाड़ी मेला जो है वो 1889 में शुरू हुआ था, जिसको शुरू करवाया था डब्ल्यू गोल्डस्टीन ने, डब्ल्यू गोल्डस्टीन ने, ठीक है जी। कहलूर के राजा उस समय कौन थे? देखिए बिलासपुर का पुराना नाम आपको पता ही होगा, कहलूर था, ये वैसे हिस्ट्री में पढ़ना था बट चलो यहाँ भी बता दिया मैंने, आपको पता ही होगा। अमरचंद, उस समय राजा कौन थे? अमरचंद। मार्च के महीने में लगता है, पशु मेला भी कहा जाता है, लुहणु मैदान पर लगता है। इतने पॉइंट इसके बारे में याद रखने हैं, रखने ही पड़ेंगे क्योंकि एग्जाम में जो भी पूछा जाएगा इसी से पूछा जाएगा। फर्स्ट क्या कि किसने शुरुआत करवाई थी? वैसे शुरुआत तो अमरचंद ने करी थी डब्ल्यू गोल्डस्टीन के कहने पर, तो 1889 में डब्ल्यू गोल्डस्टीन के द्वारा।
सबसे पहला पॉइंट ये, कहलूर का राजा कौन था? भाई कहलूर का राजा था आपका अमरचंद। थर्ड पॉइंट कौन से मंथ में लगता है? मार्च मंथ में लगता है, ठीक है, मार्च महीने में। फिर क्या है, पशु मेला भी इसको कहा जाता है, ये पॉइंट भी हो गया। फिर क्या है, लुहणू मैदान में जो है वो लगता है। इतने पॉइंट जो है वो आपको याद रखने हैं, ठीक है जी। अगला नैना देवी मेला है, ये अगस्त महीने में लगता है। फिर मारकंडा मेला है जो कि जुखाला बिलासपुर में लगता है जून महीने में। तो यार ये मंथ याद रखिएगा, मंथ पूछे जाते हैं। नैना देवी मेला जो है वो अगस्त में लग जाता है, मारकंडा मेला जुखाला में लगता है, याद रखिएगा, और जून महीने में जो है वो लगता है। एक गुग्गा मेला भी मिलाया जाता है, ये हमीरपुर में भी होता है, ये अगस्त और सितंबर के महीने में लगता है। तो बाकियों के आपको महीने याद रखने हैं। बाकी जो इंपॉर्टेंट है आपका नलवाड़ी मेला, उसके बारे में मैंने बता दिया कि भाई क्या क्या चीज़ें जो है वो उसके बारे में आपको याद रखनी है, ठीक है जी। तो इतने मेले हो गए। गुरुद्वारे भी हैं बिलासपुर में, जो कि सबसे पहला है गुरुद्वारा श्री बूढ़ा साहिब, बिलासपुर शहर में स्थित है और तेग बहादुर जी से संबंधित है। जब राजा दिलीप सिंह की मृत्यु हुई थी कहलूर के राजा, तो उनके मृत्यु पर शोक प्रकट करने के लिए वो यहाँ पर आए थे। तो आपसे पूछा जा सकता है कि श्री बूढ़ा साहिब जी जो गुरुद्वारा है उनका संबंध किससे है, तो तेग बहादुर जी से, ठीक है जी। दूसरा है श्री गुरु का लाहौर साहिब, तो ये बसंतपुर में स्थित है और इनका भी संबंध जो है वो गुरु तेग बहादुर जी से है। अब एक चीज़ याद रखिए, कई बार डायरेक्टली क्वेश्चन आता है गुरु का लाहौर जो है वो कहाँ पर स्थित है, तो ये है आपका बिलासपुर में, ठीक है। बिलासपुर के बारे में पढ़ रहे हैं ना, तो इस तरीके से याद रखिएगा। और अगर कई बार पूछ लिया श्री बूढ़ा साहिब जी कहाँ पर है, तो ये भी होगा आपका बिलासपुर में। तो क्वेश्चन आंखें खोलकर पढ़िएगा, ठीक है, ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो। कुछ अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। देखिए बिलासपुर में जो है वो कहलूरी भाषा बोली जाती है, क्योंकि कहलूर इसका पुराना नाम था। टी ग्राहम बैली एक नाम याद रखिएगा, उसने बिलासपुर की बोलियों को छह वर्गों में बांटा था। तो क्वेश्चन कई बार डायरेक्टली आ जाता है कि किसने जो है वो बिलासपुर की बोलियों को छह वर्गों में बांटा था, तो आंसर होगा टी ग्राहम बैली, ठीक है। उसके बाद देओली, देओली बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देओली में एशिया का सबसे बड़ा मछली पालन फार्म है जो कि बिलासपुर में पड़ता है और उन्नीस सौ बासठ में जो है वो इसको स्थापित किया गया था। अब सेपरेट क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि कौन से खड्ड के किनारे, कौन सी नदी के किनारे है, तो अली खड्ड के किनारे जो है ये आपका स्थित है। सबसे पहले तो दियोली बिलासपुर में सबसे बड़ा एशिया का मछली प्रजनन केंद्र है। सेकंड, इसको उन्नीस सौ बासठ में बनाया गया था। थर्ड, कौन सी रिवर के किनारे है? अली खड्ड के किनारे, सतलुज नदी का सहायक हमने पढ़ा था अली खड्ड। फिर बरमाणा की बात करें तो एसीसी सीमेंट फैक्ट्री है। स्वारघाट की बात करें पशु रोग नियंत्रण कक्ष यानी कि एनिमल डिजीज कंट्रोल रूम है, ठीक है। तो बरमाणा और स्वारघाट के बारे में आपको पता लग गया, ठीक है। उसके बाद बैंक ऑफ बिलासपुर, बिलासपुर का जो है वो फर्स्ट बैंक था जिसको 1944 में बनाया गया था। कोठीपुरा में जो है वो पशु प्रजनन केंद्र एनिमल ब्रीडिंग सेंटर है। रघुनाथपुरा में बिरोजा फैक्ट्री है, हिमाचल में दो ही है, एक आपकी नाहन सिरमौर में पड़ती है, ठीक है, दूसरी आपकी बिलासपुर की रघुनाथ में पड़ती है, रघुनाथपुरा में। बरठी में जो है वो नवोदय स्कूल है।
बिलासपुर उस जिले में जो है वो सबसे कम भेड़ें होती है, इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। अच्छा ये याद रखिएगा ग्वालथाई, ग्वालथाई में जो है वो नया इंडस्ट्रियल एरिया जो है वो डेवलप किया जा रहा है और बिलासपुर में एनसीसी की इकाई जो है वो उन्नीस में बनाई गई थी। ये सारे क्वेश्चन कौन से हैं, ये आपके जो है वो आपका Economy वाले सेक्शन से जो है वो आ जाते हैं कि कहाँ पर जो है वो सीमेंट फैक्ट्री है, कहाँ पर जो है वो बिलासपुर में एनिमल डिजीज़ कंट्रोल रूम है स्वारघाट में, कहाँ पर जो है वो एनिमल ब्रीडिंग सेंटर है कोठीपुरा में, बिरोजा फैक्ट्री कहाँ पर है रघुनाथपुरा में, नवोदय स्कूल कहाँ पर है बरठी में है, ठीक है जी। उसके अलावा ग्वालथाई में जो है वो इंडस्ट्रियल एरिया बनाया जा रहा है। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। दियोली मैंने आपको बता दिया, ठीक है जी। तो ये सारे इंपॉर्टेंट Geography से रिलेटेड पॉइंट थे। बिलासपुर तो छोटा सा था, आगे आगे जो है वो और भी लंबे लंबे होंगे। बाकी अब हम MCQs डिस्कस करेंगे, बट उससे पहले आपको कमेंट करके ज़रूर बताना है कि आपको वीडियो जो है वो कैसी लगी। अब आप लोगों के लिए ही मेहनत करी थी, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, तो I hope आपको पसंद आई होगी। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए बात करते हैं सबसे पहले MCQs के बारे में। पहला है आपका, himachal pradesh के बिलासपुर जिले में निम्नलिखित में से कितनी पहाड़ियां हैं, कितनी धार हैं, कितनी पहाड़ियां हैं? तीन, पाँच, सात, नौ। इजी बहुत आंसर, सात। सात पहाड़ियां पड़ती है जिसके बारे में हमने एक एक करके पढ़ा था। नेक्स्ट आपका डेविड ऑक्टरलोनी ने अमर सिंह थापा को किस किले को आधार बनाकर जो है वो हराया था? कौन सा किला था वो जहां पर डेविड ऑक्टरलोनी ने अमर सिंह थापा को हराया था? तो वो था आपका रतनपुर किला, ठीक है। रतनपुर किला कहां पर है? रतनपुर धार पर। रतनपुर धार जो है वहां पर रतनपुर किला है, पता ही आपको। नेक्स्ट है पीर पियानु का मंदिर या पीर व्याणु निम्नलिखित में से किस धार पर स्थित है? चार आपके पास ऑप्शन दिए गए हैं, तो यह है आपका त्यून धार। ऊपर सब कुछ बताया गया है। नेक्स्ट है बहादुरपुर और बांदला धार के बीच निम्नलिखित में से बिलासपुर की कौन सी घाटी है? बिलासपुर और बांदला धार के बीच में है आपकी दाविन घाटी। बताया था ये बहादुरपुर, ये बांदला और इसके बीच में जो घाटी है वो कौन सी है? दाविन घाटी। सीरखड निम्नलिखित में से किस स्थान पर बिलासपुर में प्रवेश करती है? सीरखड के बारे में पूछा गया, चार आपके पास ऑप्शन दिए गए हैं, तो इसका जो आंसर है वो है आपका हटवार, ठीक है। ये बिलासपुर है, यहाँ से हटवार से जो है वो प्रवेश करती है, ठीक है जी। और ये सतलुज नदी है, मैं बार बार तभी बताता हूँ आपको ताकि दिमाग में घुस जाए। सेरी में जो है वो सतलुज में मिल जाती है। नेक्स्ट है कौन सी नदी बिलासपुर को दो भागों में बांटती है? अच्छा ये कंप्यूटर ऑपरेटर में पूछा गया है आपका, ठीक है। कौन सी नदी? तो सतलुज नदी जो है वो बिलासपुर को दो भागों में बांटती है, इक्वल नहीं पर दो भागों में बांटती है। बिलासपुर जिले के किस स्थान पर मार्कंडे मंदिर है? ठीक है, मारकंडा भी लिखा जाता है इसको, मारकंडा मंदिर है, तो वो है आपका जगत खाना में। ये प्रीवियस ईयर के HPPSC के क्वेश्चन है। नेक्स्ट है प्रसिद्ध नारसिंह मंदिर himachal pradesh के किस जिले में स्थित है? तो जिला तो हम एक ही पढ़ रहे हैं बिलासपुर, इजी है आप लगा दोगे, बट कई बार जब सारे जिले पढ़ लोगे तो यहाँ पर जो है वो आंसर आपको देना पड़ता है। रंगनाथ मंदिर कहाँ पर स्थित है? ये आपका पूछा गया था रंगनाथ मंदिर, ठीक है, तो ये है आपका ओल्ड बिलासपुर में, यानी कि पुराने बिलासपुर में।
ये भी प्रीवियस ईयर में पूछा गया। himachal pradesh के बिलासपुर में नलवाड़ी मेला किस महीने में मनाया जाता है? अच्छा, ये क्वेश्चन अलाइड में आया है, ठीक है। नलवाड़ी मेला कौन से महीने में मनाया जाता है? अभी पढ़ा है, मार्च महीने में। किसने शुरू किया था? डब्ल्यू गोल्डस्टीन ने, ठीक है। उस समय राजा कौन था बताओ जल्दी, ठीक है, नहीं पता है तो ऊपर जाके देख लेना। पशु मेला भी इसको कहा जाता है, ठीक है। बिलासपुर के किस स्थान पर लोग बैसाखी सॉरी बैसाखी के दिन जो है वो डुबकी लगाते हैं? तो वो लगाते हैं मारकंडा में, ठीक है। ये भी आपका एलाइड में पूछा गया। बिलासपुर के राजा अमर सिंह ने किसके कहने पर नलवाड़ी मेला शुरू करवाया था? अब वही बात आ गई, आपको यहाँ पर क्वेश्चन घुमा फिरा के पूछ लिया गया, ठीक है। बट यहाँ पर ये नहीं पूछा गया कि डब्ल्यू गोल्डस्टीन के कहने पर, यहाँ पर पूछा गया डब्ल्यू गोल्डस्टीन क्या था, तो वो था आपका शिमला हिल्स का सुपरिटेंडेंट। तो ये इस तरीके से जो है वो क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है, नलवाड़ी मेले की मुख्य विशेषता क्या है? तो वो है बैलों के जोड़े की पूजा करना। कुछ भी नलवाड़ी मेले से रिलेटेड आएगा तो बैलों से रिलेटेड होता है, ठीक है। नेक्स्ट है, बिलासपुर के किस स्थान पर बिरोजा फैक्ट्री है? तो रघुनाथपुरा में जो है वो आपकी बिरोजा फैक्ट्री है। एक पड़ती है आपकी नाहन सिरमौर में। कोठीपुरा में क्या है? कोठीपुरा में एनिमल ब्रीडिंग सेंटर है, एनिमल ब्रीडिंग सेंटर। और बरठी में क्या है? बरठी में नवोदय स्कूल है, ठीक है। तो ये चीज़ें याद रखनी है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। ये थे बिलासपुर जिले की कुछ Geography से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। बाकी हिस्ट्री को जो है हम आगे वीडियो में कवर करेंगे और कुछ बच भी जाता है तो आने वाली वीडियोस में जो है वो लास्ट में जब हम MCQs वगैरह डिस्कस करेंगे उनको भी कवर कर लेंगे। बाकी मॉक टेस्ट ज्वाइन करना चाहते हो तो टाइम रहते एक दो दिन में कर लीजिएगा, आगे चलकर जो है वो रेट बढ़ जाएंगे। Thanks for watching, बहुत जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो और कमेंट करके जरूर बताइएगा वीडियो कैसी लगी, ठीक है। मोटिवेशन होता है हमारे लिए।